स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास ग्यारह के रसायन विज्ञान अभ्यास पाँच में आज हम लोग पढ़ेंगे गैस का दाब तथा गतिज ऊर्जा में संबंध। मतलब गैस के दाब और गतिज ऊर्जा में क्या संबंध है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो पिछले भाग में हम लोग पढ़े थे कि गैस का जो है वर्गमाध्य मूल चाल और गैस के घनत्व में क्या संबंध है, कल कल के वीडियो में बताया गया था। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के उस भाग का वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है गैस का दाब, तो गैस का दाब का सूत्र क्या होता है, तो पिछले वीडियो में बताया गया था कि गैस का दाब का सूत्र होता है P बराबर होता है एक बटा तीन होता है और क्या होता है यम एन सी स्क्वायर बटा क्या होता है भी होता है। तो ये गैस का क्या है, गैस के दाब का जो है ये सूत्र है। P बराबर एक बटा तीन यम एन सी स्क्वायर बटा क्या है भी है। अगर यम एन को हटा दें तो यम एन कितने के बराबर होता है, तो यम बराबर होता है क्या, यम एन होता है। मतलब यम एन जो है माने यम का नाम क्या है मोलर द्रव्यमान और एन का नाम क्या है मोलों की संख्या। तो यम एन कितने के बराबर होता है, तो यम के बराबर होता है कैपिटल एम। और ये कैपिटल एम का नाम क्या है, तो यह गैस का कुल जो है द्रव्यमान माना जाएगा। गैस का क्या है, कुल द्रव्यमान है। अब यहाँ यम को, यम एन को हटा देंगे और इसके स्थान पे क्या लिखेंगे, P बराबर एक बटा तीन और यहाँ हो जाएगा यम सी का स्क्वायर बटा क्या हो जाएगा भी। मतलब ये यम कहाँ से आ गया, यम एन के स्थान पे क्या लिख सकते हैं यम। यम का नाम क्या है कैपिटल एम, मतलब उसका नाम है गैस का कुल द्रव्यमान। अब यहाँ पर यदि आयतन को ध्यान दीजिएगा, यदि आयतन एकांक मान लिया जाए, यदि आयतन एकांक हो, आयतन क्या हो जाएगा एकांक, एका आयतन क्या हो जाए एकांक। एकांक मतलब वहाँ पर एक रख सकते हैं, मैंने भी के जगह पे जो है एक रख सकते हैं। तो ये अगर एकांक आयतन हो तो ये भी का मान जो है यहाँ एक रख लेंगे तो P बराबर क्या बन जाएगा, तो P बराबर बनेगा एक बटा तीन, एक बटा तीन यम हो जाएगा और C का स्क्वायर हो जाएगा। और भी का मान कितना रख सकते हैं एक, एकांक का मतलब एक रख सकते हैं। अब यहाँ तीन में जब एक का गुणा करेंगे तो P बराबर क्या बनेगा एक बटा तीन यम सी का स्क्वायर हो जाएगा। तो एक बटा तीन यम सी का स्क्वायर।
अब यहाँ पे जो है गतिज ऊर्जा का सूत्र आप लोग पढ़े होंगे। गतिज ऊर्जा का सूत्र जो है क्या है, के बराबर होता है, के बराबर एक बटा दो यम भी का स्क्वायर होता है, मतलब भी मतलब यहाँ चाल, तो चाल इसमें किसे प्रदर्शित करेंगे, सी से। तो यहाँ जो है सूत्र आ गया के बराबर एक बटा दो यम सी का स्क्वायर। ये किसका सूत्र है, तो गतिज ऊर्जा का जो है यह सूत्र है। गतिज ऊर्जा का सूत्र क्या पढ़े होंगे फिजिक्स में, तो के बराबर एक बटा दो यम भी का स्क्वायर होता है, लेकिन यहाँ भी भी का नाम क्या है, चाल है, लेकिन यहाँ पे जो है याद रखेंगे सी का नाम क्या है, प्रकाश का चाल है। तो यहाँ पर एक बटा दो यम सी का स्क्वायर चाहिए, तो यहाँ देखेंगे एक बटा दो है नहीं। अब यहाँ एक बटा दो बनाने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पे लिख देंगे दो से गुणा और भाग करने पर, दो से क्या करेंगे, गुणा एवं भाग करने पर, दो से गुणा एवं क्या करेंगे, भाग करने पर। अब यहाँ दो से गुणा एवं भाग करेंगे, क्यों करेंगे, क्योंकि हमको बनाना है क्या, एक बटा दो बनाना है, तो इसलिए दो से गुणा एवं भाग करने पर। तो यहाँ पे जो है दो से गुणा कर लेंगे और दो से क्या कर लेंगे, भाग कर लेंगे। तो आगे अगला लाइन जो बनेगा क्या बनेगा, तो P बराबर बनेगा, अब यहाँ लिखेंगे P बराबर हो जाएगा और यहाँ क्या होगा, यहाँ दो बटा जो है तीन और गुणे एक बटा जो है दो, मतलब यहाँ दो से गुणा और दो से भाग किए। अगर ये दो से दो कट जाएगा तो क्या बचेगा, एक बटा तीन, मतलब यह मान और यह मान आपस में क्या है, बराबर हैं। अब यहाँ क्या लिख सकते हैं, यम सी का स्क्वायर हो जाएगा। तो मतलब यह मान और यह मान आपस में क्या है, बराबर हैं। कैसे बराबर हैं, दो से दो को काट दें तो ऊपर एक है, तो यहाँ ऊपर भी एक है, नीचे सी तीन है तो तीन हो जाएगा यम सी स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए एक बटा दो यम सी का स्क्वायर ये सूत्र बन गया। तो ये किसका सूत्र है, एक बटा दो यम सी स्क्वायर किसका सूत्र है, तो गतिज ऊर्जा का क्या है, सूत्र है। अब इसको एक बटा दो यम सी स्क्वायर को अगर हटा दें, उसके स्थान पे क्या लिख सकते हैं, पी, इसके स्थान पे जो है के लिख सकते हैं। इतने के जगह पे क्या लिखेंगे, के। तो अगला लाइन बनेगा पी बराबर हो जाएगा दो बटा तीन हो जाएगा और एक बटा दो एम सी स्क्वायर हटेगा तो क्या बनेगा, के बन जाएगा। तो ये सूत्र किसका आ गया, तो गैस के दाब और गतिज ऊर्जा में क्या आ गया, संबंध आ गया, सूत्र आ गया। तो P बराबर क्या है, दो बटा तीन क्या है, के है। सूत्र को घेर देंगे, समझ में आ गया होगा। तो ये किसका सूत्र है, तो लिखेंगे ये ये जो सूत्र है ये गैस का दाब और गतिज ऊर्जा में क्या है, संबंध है। तो यहाँ नीचे लिख देंगे ये, ये यही यही गैस का दाब, यही गैस का दाब, गैस का दाब तथा गतिज ऊर्जा का संबंध है, गतिज ऊर्जा में संबंध है, गतिज ऊर्जा में क्या है, संबंध है। मतलब गतिज ऊर्जा में क्या है, यह संबंध आ गया। किसके किसके बीच में, गैस का दाब तथा गतिज ऊर्जा में क्या है, संबंध है।
तो जो संबंध बताया गया आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अब अगला हम लोग जो पढ़ेंगे कि गैस के अणु का जो है गतिज ऊर्जा और परम ताप में क्या संबंध है। तो यहाँ हेडिंग को नोट कर लेंगे कि गैस के गैस के अणु, गैस के अणु की गतिज ऊर्जा, अणु की कौन ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा तथा परम ताप में संबंध, तथा क्या है, परम ताप में संबंध। मतलब यहाँ गैस का जो है गतिज ऊर्जा रहेगा और परम ताप में संबंध क्या बनेगा, मतलब क्या सूत्र स्थापित होगा, सूत्र का निगमन जो है यहाँ पे किया जाएगा। तो गैस के अणु का गतिज ऊर्जा परम ताप में क्या है संबंध, मतलब के और टी में क्या संबंध है। तो यहाँ सबसे पहले जो लिखेंगे कि गतिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है। तो अभी हम लोग ऊपर यहाँ पढ़े हैं, देख लीजिए गतिज ऊर्जा का सूत्र क्या है, के बराबर होता है एक बटा दो यम सी का स्क्वायर होता है। तो यहाँ लिख लेंगे यहाँ पर के बराबर, के बराबर क्या होता है, एक बटा दो यम सी का स्क्वायर होता है। ये किसका सूत्र है, तो गतिज ऊर्जा का सूत्र है। और सी बराबर जो है कल के वीडियो में बताया गया था, सी बराबर होता है अंडर रूट जो है थ्री क्या होता है, आर टी बटा क्या होता है, यम होता है। ये किसका सूत्र है, तो वर्ग माध्य मूल वेग, और ये परम ताप में क्या है संबंध है। ये कल के वीडियो में इसका निगमन किया गया था। यदि कल वाला वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहाँ से जाकर के उस भाग का वीडियो आप देख सकते हैं कि सी बराबर अंडर थ्री आर टी बटा क्या है, यम है। तो अब यहाँ सी के स्थान पर यह मान को क्या करेंगे, रख लेंगे। तो यह सी अब हट जाएगा तो क्या बनेगा, के बराबर हो जाएगा, और यहाँ लिखेंगे एक बटा दो यम हो जाएगा, और सी के जगह पे क्या लिखेंगे, अंडर रूट क्या लिखेंगे, अंडर थ्री आर टी बटा में क्या है, बटा में जो है यम है, और यहाँ क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ किसका मान रख लिए, तो यहाँ पर सी का जो है मान को रख लिए। तो वर्ग से इसका करनी को हटा देंगे तो के बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा दो हो जाएगा, और यहाँ बनेगा यम, और वर्ग से करनी हटेगा तो क्या होगा, थ्री आर टी बटा क्या हो जाएगा, यम हो जाएगा। यहाँ पे जो मान निकला समझ में आ रहा होगा कि किसका मान रखे, सी का मान रखे, और सी का मान यहाँ वर्ग है तो वर्ग करेंगे, और इस वर्ग से जो है इस करनी क्या करेंगे, हटा देंगे। मतलब ये जो है वर्गमूल जो देख रहे हैं वर्ग से क्या हो जाता है, हट जाता है। अब यहाँ बचेगा थ्री आर टी बटा यम। अब यहाँ यम से यम को काट देंगे। अब यम से यम जब कट जाएगा तो बचेगा क्या, तो बचेगा यहाँ बराबर करके लिख सकते हैं एक बटा जो है, या बचेगा ऊपर तीन बचेगा, नीचे का बचेगा दो, तीन बटा दो, और क्या बचेगा, आर टी बचेगा। तो के बराबर क्या गया, तीन बटा दो जो है आर टी हो जाएगा। तो अब अगला लाइन जो यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिख लेंगे यहाँ पर के लिखेंगे यहाँ पर के बराबर क्या हो जाएगा, तीन बटा दो आर टी हो जाएगा। के का मान क्या आ जाएगा यहाँ पर, के का मान जो है तीन बटा दो आर टी। यह किसका संबंध है, तो यह जो संबंध आ गया है यह गतिज ऊर्जा है और यह क्या है, परम ताप में क्या है, संबंध है। के बराबर तीन बटा दो आर टी। तो यह नीचे लिख सकते हैं कि यही जो है गतिज ऊर्जा और परम ताप में क्या है, संबंध है। तो समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे गतिज ऊर्जा और परम ताप में क्या संबंध होता है। तो के बराबर तीन बटा दो आर टी, ये कैसे सूत्र बना, तो यह मान को रखा गया है, मान को रख करके हल किया गया है। अब हम लोग पढ़ेंगे ताप पैमाने। ताप पैमाना कितने प्रकार के होते हैं, तो ताप पैमाना क्या होता है, तो यह किसी वस्तु का जो है ताप मापा जाता है, तो कितने इसके पैमाना होते हैं, तो ताप पैमाना जो है तीन प्रकार के होते हैं। ताप पैमाना कितने प्रकार के, तीन प्रकार के होते हैं। तो यहाँ लिख लेंगे ताप पैमाना जो है तीन प्रकार के होते हैं, तीन ताप पैमाना तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के, तीन प्रकार के। तो पहला का नाम क्या है, तो पहला का नाम जो है सेल्सियस पैमाना है। क्या नाम है, पहला, और यहाँ दूसरा, और यहाँ लिखेंगे तीसरा। तो पहला का नाम है जो है सेल्सियस पैमाना। क्या नाम है, सेल्सियस, सेल्सियस पैमाना, या इसका जो है दूसरा नाम हो जाएगा सेंटीग्रेड पैमाना। क्या कहेंगे, सेंटीग्रेड पैमाना, सेंटीग्रेड पैमाना। तो इसका दो नाम है पैमाना, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये प है पैमाना है, तो सेल्सियस पैमाना या सेंटीग्रेड पैमाना। दूसरा का नाम जो है फारेनहाइट पैमाना। क्या नाम है, फारेनहाइट, हाइट, फारेनहाइट पैमाना, पैमाना। और तीसरा का नाम है कैल्विन पैमाना, कैल्विन पैमाना, कैल्विन पैमाना, या इसका दूसरा नाम है परम पैमाना। तो कितने पैमाना पढ़ना है, तो ताप पैमाना जो है तीन प्रचलित है, सेल्सियस पैमाना है या उसका दूसरा नाम क्या कहेंगे, सेंटीग्रेड, और दूसरा तीस, दूसरा जो है फारेनहाइट, और फारेनहाइट है, और तीसरा जो है कैल्विन पैमाना है। तो अब ये सेल्सियस पैमाना का खोज किसने किए, फारेनहाइट पैमाना का खोज किसने किए और कैल्विन पैमाना का खोज किसने किए, अब इनके बारे में भी समझ लेंगे। और सेल्सियस पैमाना होता क्या है, फारेनहाइट पैमाना क्या है और कैल्विन पैमाना क्या है, तो ध्यान रखिएगा सेल्सियस पैमाना का खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है, सेल्सियस हैं। कौन है, सेल्सियस नामक वैज्ञानिक ने ही सेल्सियस पैमाना का क्या किए थे? खोज किए थे। और फ़ारेनहाइट नामक वैज्ञानिक ने किसका किए थे? फ़ारेनहाइट पैमाना का खोज किए थे। मतलब उनके नाम से ही ये पैमाना बना है। सेल्सियस नाम के वैज्ञानिक जो पैमाना का खोज किए थे, उस पैमाना का नाम क्या है? सेल्सियस पैमाना है। और फ़ारेनहाइट जो नाम के जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने कौन से पैमाना का खोज किए थे? फ़ारेनहाइट पैमाना का। और जो कैल्विन नामक वैज्ञानिक थे, तो ये कैल्विन पैमाना का क्या किए थे? खोज किए थे। मतलब कैल्विन पैमाना का खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है? तो कैल्विन है। फ़ारेनहाइट पैमाना का खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है? फ़ारेनहाइट है। और सेल्सियस नामक जो वैज्ञानिक है, किसका खोज किए? सेल्सियस पैमाना का खोज किए। तो समझ में आ गया होगा कि सेल्सियस पैमाना, फ़ारेनहाइट पैमाना और कैल्विन पैमाना का खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन-कौन है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे सेल्सियस पैमाना होता क्या है और फ़ारेनहाइट पैमाना क्या है, कैल्विन पैमाना क्या है। तो यह कल के वीडियो में जो है यहाँ से आपको बताया जाएगा सेल्सियस पैमाना, फ़ारेनहाइट पैमाना और कैल्विन पैमाना। तो कल का वीडियो आप सभी विद्यार्थी देखना मत भूलिएगा। तो आज का पढ़ाई जो रहेगा इतना ही रहेगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो आज का पढ़ाई इतना ही, मिलते हैं अब अगले भाग में। तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।